आखिरकार हमारे फ़ोन की touch screen सिर्फ हमारी उंगली के टच करने से ही काम क्यों करती है, जबकि किसी नुकीली चीज के टच करने से काम क्यों नहीं करती? मिलेगा सबका जवाब, बने रहिए वीडियो में एंड तक। फोन की display के बाहर की बातें तो सब बताते हैं, लेकिन मैं आज आपको कुछ अंदर की बातें बताने वाला हूं। सबसे पहले बात कर लेते हैं फोन की display की, जिसके अंदर काफी सारी लेयर्स होती हैं, जिसमें सबसे पहली लेयर प्रोटेक्टिव लेयर या फिर प्रोटेक्टिव ग्लास होता है, जो कि आपके फ़ोन को प्रोटेक्शन देता है, मामूली चोट वोट से आपके फ़ोन को बचा लेता है। जैसा कि आपने सुना भी होगा कि हमारे फ़ोन में गोरिल्ला ग्लास थ्री या फिर गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन है, जो कि आपके फ़ोन का प्रोटेक्टिव ग्लास होता है या फिर बोल सकते हैं प्रोटेक्टिव लेयर्स होती है। एल्यूमिनो सिलिकेट एक नॉर्मल ग्लास होता है, लेकिन इसे हमें फ़ोन पर लगाने के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाना होगा। अब ऐसे में हम एल्यूमिनोसिलिकेट को 400 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करते हैं, वो भी पोटेशियम नाइट्रेट के साथ, जिससे होगा यह जो इसके अंदर सोडियम के छोटे-छोटे एटम होते हैं वो धीरे-धीरे करके बाहर निकल जाते हैं और उनकी जगह पर पोटेशियम के बड़े एटम आकर बैठ जाते हैं। चलो इसे एक एग्जाम्पल से अच्छी तरह समझ लेते हैं। मानो हमने दो खाली ट्रांसपेरेंट बॉक्स ले लिए हैं। अब फर्स्ट वाले बॉक्स को हम कांच के छोटे-छोटे गोल टुकड़ों से पूरा भर देते हैं, जबकि सेकंड वाले को कांच के छोटे-छोटे गोल-गोल टुकड़ों से सिर्फ आधा भरते हैं। अब दोनों डब्बों को एक साथ हिलाते हैं और देखते हैं जो पहला डब्बा था जिसे हमने पूरा भरा हुआ था उसके अंदर कोई भी मूवमेंट देखने को हमें नहीं मिलती, जबकि जो डब्बा हमने आधा भरा था उसके अंदर काफी सारी मूवमेंट हो रही है और कांच के टुकड़े एक दूसरे से आपस में टकरा भी रहे हैं। अब ऐसा ही कुछ होता है प्रोटेक्टिव ग्लास के साथ। सोडियम के छोटे एटम निकलने के बाद उनकी जगह पर पोटेशियम के बड़े एटम आकर बैठ जाते हैं, जिससे यह प्रोटेक्टिव ग्लास काफी मजबूत हो जाता है, जो कि छोटे मोटे दबाव व चोट से नहीं टूटने वाला। और यही कारण है कि एक प्रोटेक्टिव ग्लास किसी भी नॉर्मल ग्लास से फाइव टाइम स्ट्रॉन्ग होता है। अब सेकंड नंबर पर आती है touch screen, जिसे हम कैपेसिटिव touch screen भी बोलते हैं। अब touch screen के अंदर तीन लेयर्स होती हैं, जिसमें सबसे ऊपर वाली लेयर या नीचे वाली लेयर, दोनों लेयर डायमंड ग्रिड पैटर्न की फुल्ली ट्रांसपेरेंट लेयर्स होती हैं। यह दोनों लेयर कंडक्टर का काम करती है, जैसे कि ऊपर वाली लेयर पॉजिटिव और नीचे वाली लेयर नेगेटिव का काम करती है। इन दोनों लेयर्स के बीच क्लियर इंसुलेटर की एक बारीक लेयर लगाई गई है ताकि ऊपर वाला पॉजिटिव लेयर नीचे वाली नेगेटिव लेयर के साथ शॉर्ट सर्किट ना करे। अब जो नीचे वाली डायमंड ग्रिड लेयर्स होती है उसके ऊपर काफी सारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और ये तो हम बचपन से पढ़ते ही आ रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है और इस लेयर्स के विपरीत ऊपर वाली लेयर्स पर पॉजिटिव चार्ज होता है। इन दोनों लेयर्स के बीच में लगी इंसुलेटर की लेयर नीचे वाले ब्लू लेयर्स के इलेक्ट्रॉन को दबा कर रखती है, जिससे वे इधर-इधर मूव ना करे और एक जगह लेयर्स पर ही फिक्स हो जाएं। इन दोनों लेयर्स को आपस में जोड़ने पर एक अच्छा ग्रिड पैटर्न बनता है। नीचे वाली ब्लू डायमंड लेयर्स पर बने इलेक्ट्रॉन्स का नेगेटिव चार्ज ऊपर वाली येलो लेयर्स के पॉजिटिव चार्ज के साथ अपना एक सर्किट पूरा करता है और कैपेसिटर की तरह काम करता है। अब touch screen एक कैपेसिटर की तरह काम करेगी, जिसे हम कैपेसिटिव touch screen भी बोलते हैं। इस कैपेसिटिव touch screen पर जब हम अपनी उंगली टच करते हैं तो स्क्रीन के अंदर बने हुए इलेक्ट्रिक फील्ड डिस्टर्ब होता है, क्योंकि हमारी बॉडी भी एक इलेक्ट्रिकल फील्ड जनरेट करती है, जिससे स्क्रीन को टच करने पर नीचे वाली ब्लू लेयर्स के इलेक्ट्रॉन के नेगेटिव चार्ज हमारी उंगली के पॉजिटिव चार्ज के साथ अपना एक सर्किट पूरा करता है। अब आप बोलोगे कि यार तूने ये तो बता दिया कि स्क्रीन के अंदर होता क्या क्या है, लेकिन स्क्रीन को पता कैसे चलता है कि हमने इसे इस जगह पे टच किया है या उस जगह पे टच किया है। इसलिए मैंने सोचा चलो ये भी बता देता हूँ। जो येलो डायमंड लेयर्स होती है उसके अंदर रेगुलर चार्ज फ्लो होता रहता है, लेकिन जबकि ब्लू डायमंड लेयर में ऐसा नहीं होता, क्योंकि इसमें चार्ज पहले एक कॉलम में जाता है, उसके बाद दूसरे कॉलम में, उसके बाद तीसरे कॉलम में, ऐसे एक कॉलम से दूसरे कॉलम में चार्ज फ्लो होता है। अब जो ब्लू डायमंड लेयर्स होती है उनमें कॉलम में चार्ज फ्लो होता है, जबकि येलो डायमंड लेयर्स में रो में चार्ज फ्लो करता है। अब जब हम स्क्रीन को किसी भी जगह पर टच करते हैं तो येलो डायमंड लेयर्स और ब्लू डायमंड लेयर्स आपस में स्कैनिंग करते हैं और उस स्कैनिंग से फोन के प्रोसेसर को पता चलता है कि हमने touch screen को किस जगह पे टच किया है, एक जगह पे, दो जगह पे या फिर मल्टीपल जगह पे टच किया है। मान लो अगर हम किसी touch screen को मल्टीपल जगह पर टच करते हैं तो पहले हमने जिस जगह पे टच किया है वहां पर स्कैनिंग करेगा, उसके बाद दूसरी जगह पर स्कैनिंग करेगा, इसी तरह यह हर जगह पर स्कैनिंग करेगा जहां पर हमने टच किया है और प्रोसेसर तक यह बात पहुंचाएगा। जो ब्लू डायमंड लेयर्स होती हैं वह यही पता करती हैं कि चार्ज और वोल्टेज में किस जगह पर कोई बदलाव हुआ है और इसे ही फ़ोन का प्रोसेसर एक टच समझता है। अब आप बोलोगे कि यार स्क्रीन के अंदर तो काफ़ी सारे कलर्स भी होते हैं, ये तो तुमने नहीं बताया। तो अभी रुक जाओ मेरे दोस्त, अभी वीडियो खत्म ही कहाँ हुई है। पूरे फोल्डर के अंदर कलर्स वाले जो पार्ट होता है उसे हम display बोलते हैं। कैपेसिटिव touch screen के ठीक नीचे display होती है। जैसा कि आपने सुना भी होगा कि मेरे फोन में एमोलेड या फिर OLED वगैरह वगैरह display हैं। जब हम किसी फोन की display को लेकर और किसी माइक्रोस्कोपिक लेंस में काफी जूम कर कर देखते हैं तो display के अंदर काफी सारे छोटे छोटे बॉक्स बने हुए दिखाई देते हैं, जिन बॉक्स को हम बोलते हैं पिक्सल्स। अब हर पिक्सल्स के अंदर तीन कलर होते हैं जो कि ब्लू, रेड और ग्रीन कलर होता है। अब ये तीन कलर ही आपस में मिलकर काफी सारे लाखों करोड़ों कलर बनाते हैं जो कि हमारी display पे हमें देखने को मिलते हैं। आज आपको display के अंदर के राज जानकर मजा तो आया ही होगा। अगर आया है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। मिलते हैं जल्दी एक नई और शानदार इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।